नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची के सरकारी स्कूल में इक्कीस विद्यार्थी कोरोना पॉजिटिव। रांची जिले के अनगढ़ा क्षेत्र में शनिवार को बत्तीस लोग कोरोना संक्रमित पाए गए। बता दें, क्षेत्र के 613 लोगों का एंटीजन टेस्ट किया गया था। इसमें बत्तीस लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसमें से इक्कीस तो एस एस प्लस टू विद्यालय चिलदाग के बारहवीं कक्षा के छात्र हैं। आपको बता दें कि शुक्रवार को भी विद्यालय के दसवीं के दो सौ बासठ छात्र छात्राओं की कोरोना जांच की गई थी। इसमें सोलह बच्चे कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। शनिवार को जोन्हा बाजार स्थित स्वास्थ्य केंद्र में जांच शिविर लगाया गया था। इसमें 200 लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखने को मिल रहा है। साथ ही उत्तर प्रदेश के साथ बिहार से सटे एक कम दबाव का चक्रवातीय क्षेत्र बना हुआ है। इसके कारण रांची, संताल के देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा में अगले दो दिनों तक वज्रपात के साथ हल्के से मध्य दर्ज के बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा भी चल सकती है। जैक बोर्ड कोरोना के चलते दोगुनों केंद्रों पर होगी मैट्रिक की परीक्षा। कोरोना संक्रमण को देखते हुए झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने इस वर्ष मैट्रिक व इंटर के परीक्षा केंद्रों की संख्या लगभग दोगुनी कर दी है। बता दें, वर्ष 2021 की मैट्रिक परीक्षा के लिए 1400 एवं इंटर के लिए 700 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें लगभग 400 केंद्रों पर पहली बार परीक्षा होगी, जिसके सुचारू संचालन के लिए तैयारी की जा रही है। जहां पहली बार परीक्षा हो रही है, उन केंद्रों के अधीक्षक व वीक्षक को प्रशिक्षण दिया जाएगा। पारा शिक्षकों का मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम स्थगित। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने कहा है कि राज्य के पैंसठ हजार पारा शिक्षक कोविड नाइन्टीन विश्व महामारी के बढ़ते संक्रमण के कारण मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम 16 अप्रैल को स्थगित कर दिया है। लेकिन सरकार के द्वारा पारा शिक्षकों का स्थायीकरण और वेतनमान नहीं दिए जाने के कारण राज्य के पारा शिक्षकों में काफ़ी निराशा है। साथ ही साथ विगत 20 वर्षों से सरकारी विद्यालय में शिक्षण कार्य कर रहे हैं, कितने पारा शिक्षक रिटायर कर गए, कितने की मृत्यु हो गई, लेकिन राज्य सरकार के द्वारा न रिटायरमेंट के बाद न मृत्यु के बाद एक भी रुपया की राशि नहीं दी जाती है। नए स्ट्रेन को आरटीपीसीआर किट नहीं पकड़ पा रहा। आरटीपीसीआर किट से की गई जांच में कोरोना का नया स्ट्रेन पकड़ में नहीं आ रहा है। बता दें, लक्षण होने के बाद भी कई लोगों को आरटीपीसीआर रिपोर्ट निगेटिव आ रही है। पुष्टि के लिए लोग दूसरे लैब में जांच करा रहे हैं, लेकिन वहां भी रिपोर्ट निगेटिव आ रही है। झारखंड में लग सकता है संपूर्ण लॉकडाउन। झारखंड में कोरोना की जैसी स्थिति पिछले साल अक्टूबर माह में थी, वही स्थिति वर्तमान में दोबारा हो गई है। बता दें, पिछले साल अक्टूबर माह में राज्य में कोरोना के मामले प्रतिदिन औसतन लगभग एक फीसद बढ़ रहे थे। वर्तमान में भी कोरोना की औसत वृद्धि दर एक फीसद हो गई है। इसका मतलब यह कि राज्य में कोरोना के जितने मामले अब तक सामने आए हैं, उसमें एक फीसद की रोज वृद्धि हो रही है।
अफवाहों पर न दे ध्यान, रांची में रविवार को खुली रहेगी दुकानें। राजधानी रांची में कई जगहों पर यह अफवाह फैलाई जा रही है कि रविवार को बाजार, दुकान, प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। बता दें, जिला प्रशासन रांची ने इस अफवाह का खंडन किया है। राज्य सरकार के आदेशानुसार गत 8 अप्रैल 2021 से 30 अप्रैल 2021 तक रात्रि 8 बजे के बाद दुकानों, प्रतिष्ठानों को बंद करने का निर्देश जारी किया गया है। दिन भर बाजार बंद करने संबंधी कोई भी आदेश निर्देश जारी नहीं किया गया है। रांची जिला प्रशासन ने सरकार की नियमावली के आलोक में पहले ही स्पष्ट किया है कि सभी जिम और पार्क गत 8 अप्रैल से 30 अप्रैल 2021 तक पूर्णतः बंद रहेंगे। बाजार रात्रि 8 बजे तक खुली रह सकते हैं। कोरोना के सक्रिय मरीजों की दर में झारखंड पाँचवें नंबर पर। किसी राज्य या जिले में कोरोना के संक्रमण की स्थिति की गंभीरता का अंदाजा वहां वर्तमान में सक्रिय मरीजों की संख्या से लगाया जा सकता है। बता दें, इस मापदंड में झारखंड के आंकड़े चिंता बढ़ाने वाले हैं। स्थिति यह है कि कोरोना के सर्वाधिक सक्रिय मरीजों के अनुपात में झारखंड पूरे देश में पाँचवें स्थान पर पहुंच गया है। यहां अब तक आए सौ मामलों में सात वर्तमान में संक्रमित हैं। देश में सिर्फ चार राज्यों में यह अनुपात झारखंड से अधिक है। संक्रमण बढ़ने से घर वापसी कर रहे प्रवासी मजदूर। कोरोना वायरस की दूसरी लहर और अप्रैल महीने में लगन के शुरू होते ही एक बार फिर मजदूरों के घर लौटने का सिलसिला शुरू हो गया है। बता दें, शुक्रवार को दिल्ली से रांची आने वाली गो एयर की फ्लाइट से 12 से 15 की संख्या में मजदूर वापस लौटे हैं। यह लोग दिल्ली में होटल और रेस्टोरेंट में काम करते हैं। मजदूरों ने बताया कि दिल्ली में कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से फैल रहा है, इस वजह से घर लौट आए हैं ताकि किसी भी तरह की मुसीबत का सामना न करना पड़े। झारखंड में तेईस सौ तिहत्तर नए केस मिले हैं, जो रांची से नौ सौ चार, बोकारो सड़सठ, चतरा बाईस, देवघर छियासी, धनबाद एक सौ अड़तालीस, दुमका नब्बे, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ तीन, गढ़वा सत्रह, गिरिडीह सैंतालीस, गोड्डा उन्नीस, गुमला इक्यावन, हजारीबाग एक सौ सड़सठ, जामताड़ा बावन, खूंटी बत्तीस, कोडरमा छिहत्तर, लातेहार बत्तीस, लोहरदगा उनतीस, पाकुड़ इक्कीस, पलामू सत्रह, रामगढ़ इक्यावन, साहिबगंज तैंतालीस, सरायकेला छत्तीस, सिमडेगा छब्बीस और पश्चिमी सिंहभूम से सैंतीस मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में सत्रह की मौत हुई है, जो रांची से पाँच, बोकारो दो, धनबाद दो, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम चार, गिरिडीह एक, पाकुड़ एक और पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या ग्यारह सौ बानवे है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या बारह हज़ार दो सौ तिरानवे है। भारत में एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ पैंसठ नए केस मिले हैं। भारत में एक लाख उनहत्तर हज़ार तीन सौ पाँच की मौत हुई है। भारत में कुल एक्टिव केस ग्यारह लाख दो हज़ार तीन सौ सत्तर है। स्वस्थ हुए भारत में लोगों की संख्या नब्बे हज़ार तीन सौ अट्ठाईस है, वहीं झारखंड में स्वस्थ हुए लोगों की संख्या छः सौ सड़सठ है।
गोड्डा में डाकघर से इक्कीस करोड़ का गबन। गोड्डा में फर्जी दस्तावेज पर डाकघर से बीस करोड़ नब्बे लाख चौदह हजार दो सौ रुपये का गबन कर लिया गया है। यह जानकारी संथाल परगना डिवीजन दुमका के वरीय डाक अधीक्षक बी किशोर ने प्रवर्तन निदेशालय को भेजी गई अपनी सूचना में दी है। इसका खुलासा डाक विभाग की आंतरिक जांच में हुआ है। जानकारी मिली है कि डाकघर में फर्जी दस्तावेज पर टर्म डिपॉजिट खाता खोलकर सरकारी राशि का गबन किया गया है। ऑटो में तीन सवारी बैठाने के आदेश का पालन कराने को ट्रैफिक एसपी से मिलेगा महासंघ। राजधानी के ऑटो चालक तीन सवारी बैठाने का पालन नहीं कर रहे हैं। इसे लेकर झारखंड प्रदेश डीजल ऑटो चालक महासंघ के संस्थापक एवं झारखंड प्रदेश संयुक्त सीएनजी एलपीजी ऑटो चालक महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष दिनेश सोनी ने ऑटो चालकों की बैठक बुलाई। बैठक में तय किया गया कि सभी लोग चालक के अलावा ऑटो में तीन सवारी ही बैठाएंगे। महासंघ के संस्थापक दिनेश सोनी ने सभी चालकों को समझाया कि ज़्यादा सवारी बैठाने से कोरोना गाइडलाइन, शारीरिक दूरी का पालन नहीं होता, हादसे भी हो रहे हैं। सिविल सेवा की प्रारंभिक परीक्षा को लेकर रांची डीसी ने की बैठक। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आगामी 2 मई 2021 को आयोजित किए जाने वाले संयुक्त असैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2021 को लेकर समाहरणालय ब्लॉक ए स्थित उपायुक्त सभागार में बैठक आयोजित की गई। उपायुक्त रांची छवि रंजन की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं विभिन्न स्कूलों के संचालक उपस्थित थे। बैठक के दौरान उपायुक्त रांची छवि रंजन ने विभिन्न स्कूल संचालकों से अभ्यर्थियों के बैठने आदि की व्यवस्था को लेकर जानकारी ली। रिम्स में ऑफलाइन क्लास अगले आदेश तक रद्द। झारखंड में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के बीच राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान यानी रिम्स में डेंटल की पढ़ाई कर रहे चार छात्रा भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। छात्रों का आरोप था कि संक्रमित होने के बावजूद भी डेंटल विभाग में ऑफलाइन क्लास आयोजित किया जा रहा था। बता दें, रिम्स प्रबंधन हरकत में आया और अगले आदेश तक के लिए ऑफलाइन क्लास को रद्द कर दिया गया है। सूचना आयोग के सभी पद खाली, जल्द नियुक्ति की मांग। झारखंड सूचना अधिकार मंच के केंद्रीय अध्यक्ष विजय शंकर नायक ने राज्य सूचना आयोग में नियुक्ति की मांग को लेकर राज्यपाल और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि 8 मई 2020 को राज्य सूचना आयुक्त के सेवानिवृत्ति हो जाने के बाद आयोग में सुनवाई पूरी तरह से ठप हो गई है। आयोग में किसी की नियुक्ति नहीं होने के चलते कुल सतासी सौ पैंतीस मामलों में सुनवाई लंबित है और आम जनता को सूचना भी नहीं मिल पा रही है। स्कूलों से मांगा गया उपयोगिता प्रमाण पत्र। गैर सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों और कर्मचारियों के वेतन के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा उन्नीस बीस में राशि उपलब्ध कराई गई थी। विभाग ने इस राशि के संबंध में स्कूलों से उपयोगिता प्रमाण पत्र मांगा है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर भुवनेश प्रताप सिंह ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को इस संबंध में पत्र लिखा है।
ट्रांसपोर्टरों की समस्या का होगा समाधान, ट्रैफिक एसपी। रांची के यातायात पुलिस अधीक्षक अजीत पीटर ने रांची गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन को भरोसा दिलाया है कि रात आठ बजे के बाद प्रतिष्ठान बंद होने को लेकर उत्पन्न स्थिति की जल्द ही समीक्षा की जाएगी एवं ट्रांसपोर्टर समेत मालवाहक वाहनों से माल उतारने एवं लादने को लेकर सहूलियत प्रदान की जाएगी। हॉकी की खिलाड़ियों ने दी कोरोना को मात। सिमडेगा में आयोजित होने वाली जूनियर नेशनल महिला हॉकी प्रतियोगिता में शामिल होने आई चंडीगढ़ और झारखंड की सभी खिलाड़ियों ने कोरोना को मात दे दी है। बता दें, चंडीगढ़ की एक खिलाड़ी की रिपोर्ट भी शनिवार को निगेटिव आई। तीन अप्रैल से होने वाली इस प्रतियोगिता में भाग लेने आई चंडीगढ़ की पाँच और झारखंड की दस खिलाड़ी और एक कोच कोरोना संक्रमित हो गए थे। इस सूचना के बाद हॉकी इंडिया ने इस प्रतियोगिता को स्थगित कर दिया था। दुमका से चार साइबर अपराधी गिरफ्तार। दुमका पुलिस ने शनिवार को करीब 20 लाख के साइबर ठगी के आरोप में चार साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, डीएसपी मुख्यालय विजय कुमार ने बताया कि करीब तीन से चार वर्षों में बैंक कर्मी बन अपराधियों ने करीब 20 लाख रुपए लोगों का ठगी किया है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से पुलिस ने पाँच स्मार्टफोन, छह सिम, तीन एसबीआई एटीएम कार्ड एवं तीन बाइक जब्त किया है। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल ने चलाया सघन जनसंपर्क अभियान। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव को लेकर बाबूलाल मरांडी ने शनिवार को हुसैनाबाद मंडल अंतर्गत दोहो सोहो, मानपुर, कसाठी, महुआटांड़, अमडीहा में चुनावी सभा की। मौके पर निरसा विधायक अर्पणा सेन गुप्ता, भाजपा प्रदेश प्रवक्ता अमित कुमार शामिल थे। बता दें, चुनावी सभा की अध्यक्षता मंडल अध्यक्ष राजेंद्र शर्मा कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने हफीज उल हसन के पक्ष में वोट मांगा। मधुपुर विधानसभा के देवघर प्रखंड के लखन गठिया में सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गठबंधन जेएमएम के प्रत्याशी हफीज उल हसन के पक्ष में जनता से वोट का आशीर्वाद मांगा। मुख्यमंत्री शनिवार को एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने भाजपा पर तंजा कसते हुए कहा कि भाजपा ने मधुपुर को चारागृह बनाकर रखा है। उन्होंने अपने पार्टी के उम्मीदवार हफीजुल हसन के पक्ष में वोट मांगकर जनता के आशीर्वाद मांगते हुए कहा कि मधुपुर क्षेत्र का विकास चाहिए तो सही उम्मीदवार को चुनना होगा। धनबाद के सभी थाना क्षेत्रों में चलाया गया सघन मास्क जांच अभियान। धनबाद उपायुक्त उमाशंकर सिंह के निर्देश पर पूरे जिले के सभी थाना क्षेत्रों में शनिवार को सघन मास्क जांच अभियान चलाया गया तथा बिना मास्क पाए जाने वाले से जुर्माना भी वसूला गया। बता दें, इस दौरान कईयों को बीच सड़क पर कान पकड़कर उठक बैठक भी कराया गया। प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदनों को शीघ्र आधार लिंक कराए पलामू उपायुक्त। प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए ई कल्याण पोर्टल पर अपलोड आवेदनों को आधार से लिंक कराते हुए छात्र छात्राओं को पंद्रह दिनों के भीतर छात्रवृत्ति भुगतान सुनिश्चित कराएं। इससे विद्यार्थियों को फायदा होगा। बता दें, छात्रवृत्ति से छात्र छात्राओं को पढ़ाई में सहूलियत मिलेगी। यह बातें उपायुक्त शशि रंजन ने शनिवार को कही।
लातेहार से सात पीएलएफआई उग्रवादी गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर चांदवा थाना क्षेत्र के बेलगड़ा जंगल से प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के साथ उग्रवादियों को धर दबोचा। बता दें, गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से कई सामग्री भी बरामद किए गए। 24 घंटे के भीतर गिरफ्तार शिक्षकों और छात्रों को छोड़े सरकार। लूबी सर्कुलर रोड स्थित विद्या मंदिर शैक्षणिक इंस्टीट्यूट में कोचिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने कहा है कि यदि 24 घंटे के भीतर हजारीबाग में गिरफ्तार किए गए कोचिंग के शिक्षकों और छात्रों को नहीं छोड़ा गया तो एसोसिएशन झारखंड ही नहीं बल्कि पूरे देश में आंदोलन करने को बाध्य हो जाएगा। उन्होंने कहा कि जिस तरह से शुक्रवार को हजारीबाग में कोचिंग सेंटर को बंद कराने पहुंची प्रशासन ने शिक्षकों और छात्रों के साथ बर्बरता दिखाई है, वह निंदनीय है। मनोज कुमार शनिवार को प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.